पहले ऐसे समझना लड़के मिश्रन दिया है इसमें लिखाए कि इसमें लोहा है पलस रेत है और पलस काच है काच मतलब किसा लोहा बोल रहा है लोहा 20 प्रतिसत मिलाया गया है तो काच की मातरा हम निखालेंगे पहले और तो इसका मतलब यहां से लिखोगे लोहा की मातरा अच्छे लोहा की मातरा बराबर कितना हो जाएगा प्रतिसत लिखोगे रेत की मातरा अटिस प्रतिसत तो काच की जब निकाले जाओगे लोगे प्रतिसत हमें साथ सो पर निकाला जाता है इज़ें का मतलब कि सौ में से 20 पलस 38 कर दोगे तो नहीं पता चले जाएगा इन दोनों में से घटा तो जोड़कर तहीं हो जाएगा सो माईनस रही कितना हुआ है और ऑफ निकालीस प्रतिसत प्रतिसत तो जाएगा तीक है उसने दिया है कि काच की मातरा दिया हुगा है का कि मातरा बराबर 168 गज दिया है तब आ कि कूल यहां तुम्हारा प्रतिशत ह кажँ और यहां तुम्हारा प्रकता का अधर नहों टोनते हो जाएगा सो कितना होता है लड़के होता है मैं कितने पेपर हुआ उसमें काई नंबर पाय Ohhh बा intestines लेना अब है अब यहां सी ज disco आख़ाए प्रतिशात है तो प्रतिशात कहा थिव्य प्रतिशाट 22 कि अपर कितना तुम्हारी मात्रा जितके एक सोबर गुंते हो जाएका सोब कुल मिच्ण कोली कि मतलब लोहा रेथ और का मतलब क्या थू कुणा के लिख दो नहीं तो क्या लिख दो सब्सक्राइब अब लगता है कि चार बाद बढ़ जाएगा यह देख रहे हो ना अई से सवाल लगेगा यह का हुआ है यह दिदि उस मिश्वरण में काच की मात्रा 168 कराम है तो बताइए कुल कितना मिश्रण है इस तरह लगाईएगा चाहँ सवाएगा